हाय गाइस स्वागत है एक और नया वीडियो में। मेरा नाम है आइनुल, मैं यूके में रहता हूँ और यूके यूके के बारे में इन्फॉर्मेटिव वीडियोस वगैरह और जॉब रिलेटेड वीडियोस वगैरह बनाता रहता हूँ। तो आज की जो वीडियो है वो है जो वर्क sponsorship वीज़ा वाला कंपनीज हैं उसके बारे में है। तो यहाँ पे जो Healthcare में काफ़ी सारे कंपनीज है, इनमें से मैं आठ दस का नाम बताने वाला हूँ जो इजीली आपको यहाँ पे sponsorship वीज़ा देता है और यहाँ पे जॉब करने के लिए आपको वीज़ा देके स्पॉन्सर दे, देता है। और ये लोग क्या करते हैं, आपको यहाँ पे आने के लिए, आपके पार्टनर को भी लेके आने के लिए परमिशन देते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं कि कौन सी कौन सी जॉब के लिए ये लोग स्पॉन्सर देते हैं। ठीक है, पहली जो Healthcare related job है, सारे Healthcare related job है उनके देते हैं, जैसे radiographer, nursing, physiotherapy, doctor, laboratory laboratory technologist, बहुत सारे जॉब है यहाँ पे, साइकोलॉजिस्ट है, बहुत सारे जॉब है, ऑप्टोमेट्रिस्ट है, इन लोगों का ये लोग स्पॉन्सर देते हैं। इनमें से टॉप टेन जो कंपनी है मैं उनका नाम बताने वाला हूँ। वीडियो पूरा एंड तक देखिए, बहुत मजेदार होने वाला है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस वगैरह मैं रोज बनाता रहता हूँ। तो सबसे पहला जो कंपनी है वो है NHS. ठीक है, NHS यहाँ का गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है और ये सबसे ज़्यादा sponsorship देता है। पूरा हर कंट्रियों से sponsorship देता है, वो इंडिया से बहुत ज़्यादा लोगों को sponsorship देता है। ठीक है, पहला है NHS जो नेशनल हेल्थ सर्विस है, ये यूके गवर्नमेंट का जो Healthcare structure है उसको NHS बोलते हैं। दूसरा कंपनी है जो सबसे ज़्यादा इंडियन लोगों को sponsorship देता है वो है Healthcare में, वो है Inhealth. Inhealth एक रेडियोलॉजी और डायग्नोस्टिक्स, कार्डियोलॉजी, रेडियोलॉजी, ये सब के डायग्नोस्टिक बेस्ड कंपनी है, जिनके पास C T, M R I, PET C T, cardiac diagnostic, ये सारे इक्विपमेंट्स है। और वो लोग इनको डॉक्टर, नर्सेस, पैरामेडिकल स्टाफ ये लोग बुलाते हैं, बुला के उनको स्पॉन्सर देता है उनके लिए काम करने के लिए। एक बहुत ही बहुत ही बढ़िया कंपनी है। इवन तो यहाँ पे sponsorship देके बुलाता है, जो बंद कुछ कुछ लोगों को ये लोग फ्री गाड़ी भी देते हैं कि ट्रेवल करने के लिए उनको दिक्कत आती है तो फिर गा, गाड़ी भी देते हैं। तो ये दूसरा हो गया Inhealth. तीसरा है यहाँ पे Alliance, Alliance Medical UK, ये भी एक बहुत बड़ा कंपनी है, ये भी डायग्नोस्टिक सर्विसेज प्रोवाइड कराता है और ये पूरा ऑल ओवर यूके में है, आयरलैंड में है, कुछ कुछ यूरोपियन कंट्रीज में भी है। ये भी बहुत बड़ा कंपनी है और बहुत बड़ा फ्लीट है इनके पास भी, M R I, C T scan, diagnostics, PET C T scan, बहुत सारी चीज़ें। तीसरा हो, चौथा हो गया, चौथा हो गया Spire healthcare. ये एक प्राइवेट Healthcare कंपनी है, जैसे इनकी तीस बत्तीस यूनिट ऑफ हॉस्पिटल्स है यूके में। ये लोग सारे स्पेशलिटी, सारे प्रोफेशनल को बुलाते हैं और sponsorship भी देते हैं। पांचवा हो गया इन Nuffield Health. Nuffield Health एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है जो मेरा कंपनी है जिसमें मैं काम करता हूँ। ये भी एक बहुत बड़ा कंपनी है, हालांकि इनकी ज़्यादातर फिटनेस पे ध्यान है, मतलब ये लोग फिटनेस और जिम चलाते ज़्यादा है। इनके 37 हॉस्पिटल है ऑल ओवर द यूके और ये जो बूपा इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस है उनका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। तो ये काफ़ी बड़ा है और काफ़ी अच्छा है, बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ वगैरह देता है। ये हो गया नफील्ड। उसके बाद आता है एक है Circle Healthcare. Circle Healthcare भी एक Healthcare ऑर्गेनाइजेशन है, चेन ऑफ हॉस्पिटल्स कह सकते हो आप, उनके पास भी हॉस्पिटल, डायग्नोस्टिक सेंटर्स, ये सारी चीज़ें हैं और ये लोग sponsorship देते हैं आपको बाहर से, मतलब इंटरनेशनल रिक्रूट करते हैं और आपको sponsorship देके यहाँ बुलाते हैं। आ, उसके बाद आता है यहाँ पे एक है Ramsay Healthcare. तो Ramsay Healthcare एक ऑस्ट्रेलियन कंपनी है जिनका मतलब मुझे लगता है 10-12 कंट्रीज़ में इनकी आ, मतलब हॉस्पिटल वगैरह है, यूके में, ऑस्ट्रेलिया में, मलेशिया में, अमेरिका में, यूरोप में भी है। तो यूके में भी इनका काफ़ी बड़ा हॉस्पिटल्स है, मतलब सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन हॉस्पिटल के आसपास हॉस्पिटल है पूरा यूके में और ये लोग ऑल ओवर द वर्ल्ड से, इंडिया से भी sponsorship देके बुलाते हैं और यहाँ पे काम करने के लिए अपॉर्चुनिटी देते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक और Healthcare कंपनी है जिसको बोलते हैं बीएमआई। तो बीएमआई Healthcare क्या है, अभी Circle Healthcare के साथ वो मर्ज हो चुका है। तो बीएमआई और सर्कल एक ही है, तो मैं डिटेल में बीएमआई के कुछ अलग से बोल नहीं रहा हूँ। बीएमआई और, बीएमआई Healthcare और जो Circle Healthcare है वो दोनों मर्ज हो चुका है, एक ही है। उसके बाद आता है यहाँ पे जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस है, जैसे यहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशन जो जो बड़े लेवल पे नहीं है, जैसे कि आप मैं द लंदन क्लिनिक हो गया, उसके बाद यूरोपियन स्कैनिंग सेंटर हो गया, उसके बाद जो हर्ली स्ट्रीट हो गया, ये सारे चीज़ें हैं। ये सारे चीज़ें हैं कि यहाँ पे छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशन है, नेशनल लेवल पे नहीं है पर sponsorship देता है बंदे को, बुलाता है, इंडिया से बुलाता है, मतलब काम करने के लिए अपॉर्चुनिटी मिलता है, उनके पास सैलरी भी अच्छी रहती है। सेंट्रल लंदन में आपको ऐसे 10-15 ऑर्गेनाइजेशन और मिल जाएगा। लेकिन जो मैंने सात आठ दस जो मैंने टॉप बताई है वो टॉप हमेशा आपको sponsorship देते हैं और उनके पास मतलब ये बड़ा सेटअप है, इनकी चेन हॉस्पिटल है। एक और बहुत बड़ा चेन हॉस्पिटल है जो मैंने, मैंने पहले मेंशन नहीं करा है, उसका नाम है HCA Healthcare. ये एक अमेरिकन कंपनी है, इनका भी ऐसे ही तीस बत्तीस हॉस्पिटल्स और diagnostic centre all over the UK में है और ये काफ़ी पुराना ऑर्गेनाइजेशन है। HCA Healthcare का फुल फॉर्म है health care organisation, health care authority of America, ऐसा कुछ है HCA। तो ये काफ़ी बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, ये भी आपको sponsorship देता है और हर प्रोफेशनल्स को ये लोग बुलाते हैं और ऐसे नहीं कि आ, सिर्फ नर्सेस और रेडियोग्राफर को बुलाते हैं, हर एक प्रोफेशन को बुलाते हैं, डॉक्टर, नर्सेस, रेडियोग्राफर, पैरामेडिकल जितने भी है। और काफ़ी बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है और पूरा फैला हुआ है, अमेरिका में भी है इनका। तो मुझे लगता है ये एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है। बाकी अभी इमिग्रेशन स्टेटस वगैरह थोड़ा बहुत चेंज होने वाला है, थोड़ा इमिग्रेशन टाइट होने वाला है, तो बाकी जो लोग अभी रिसेंटली अप्लाई कर रहे हैं तो वो लोग आ, आ, जल्दी से अप्लाई करें। मैं यही कहना चाहूँगा, जल्दी अप्लाई करें और प्रोसेस को थोड़ा फास्ट करने की कोशिश करें। बाकी कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, कोई भी इमिग्रेशन, कोई भी जॉब रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे, मेरे फेसबुक पे, मेरे लिंक्डइन पे मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा हेल्प करने के लिए। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर करने बता देना चाहता हूँ, क्लियर करके बता देना चाहता हूँ आप लोगों को कि, कि मैं कोई इमिग्रेशन कंसल्टेंट नहीं हूँ, ना किसी को मैं जॉब दे सकता हूँ। मैं आपको सिर्फ हेल्प कर सकता हूँ कि बता सकता हूँ ये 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 प्रोसेस है, ऐसे ऐसे फॉलो करिए। यही था आज का वीडियो और बने रहिए हमारे साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे फेसबुक पेज को लाइक करिए और मिलते हैं अगले वीडियो में। ऐसे कोई इंटरेस्टिंग वीडियोस वगैरह बनाता रहूँगा मैं, और तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।